नमस्ते दोस्तों, गृहिणी में आपका स्वागत है। हम बहुत तरह के डोसा बनाते हैं, केक भी बनाते हैं। तो आज ना एक कॉम्बो बनाते हैं, आप उसे डोसा बोल सकते हैं और केक भी। ये जितना डिलीशियस दिखता है और टेस्टी भी उतना है। इसे बच्चे बड़े सब खा सकते हैं, नाश्ते में भी और डिनर में भी। तो चलो उसके लिए क्या क्या चाहिए देख लेते हैं। पहले हम भीगा हुआ चावल ले लेंगे। ये मैंने एक किलो लिया है और दो बड़ा नारियल, उसे हम अच्छे से कस लेंगे और दो tejpatta, काली मिर्ची, किशमिश, काजू, छोटी इलायची, आप चाहे तो बड़ा इलायची भी ले सकते हैं, नमक और थोड़ा दरदरा कूटा हुआ नारियल। और ऐसे लंबा लंबा करके भी एकदम पतला वाला नारियल चाहिए। ये करीब सात सौ ग्राम गुड़ है, एक किलो में सात सौ ग्राम गुड़ हो जाएगा। और हम काली मिर्ची और इलायची को अच्छे से कूट लेंगे। फिर मिक्स में हम वो चावल भिगाए हैं उसे पीस लेंगे। एक कढ़ाई में करीबन एक लीटर पानी ले लेंगे, उसे थोड़ा उबलने के लिए छोड़ देंगे। उसमें थोड़ा नमक डाल देंगे और काजू किशमिश को हम थोड़ा घी में तल लेंगे। सॉरी, मैंने घी को ऐड करना भूल गई थी, तभी थोड़ा घी में तल लेंगे। उसके बाद पानी तो हमारा उबलना शुरू हो चुका है, तो उसमें गुड़ डाल देंगे। तीन सौ ग्राम गुड़ जैसे डाल लीजिएगा उसमें। फिर उसमें tejpatta और बाकी के जो मसाला है भी उसमें सब डाल दीजिएगा। वो जो चावल का बटर है उसे भी डाल देंगे। चावल का पेस्ट को भी डाल के ना उसे हम धीरे धीरे चलाएंगे, नहीं तो वो नीचे से लग जाएगा। और ये भी मैंने शूट नहीं कर पाई क्योंकि एक ही हाथ में करती हूँ ना, तो सब प्रॉब्लम होती है मुझे। और जब ऐसे हो जाएगा चावल का वो जो पेस्ट, तो उसे ठंडा होने के लिए रख देंगे।
फिर वही कढ़ाई को हम अच्छे से धो के और उसमें केले का पत्ता को इसे चारों तरफ लगा लेंगे। सॉरी, केले का पत्ता भी मैंने ऐड करना भूल गई। और उसे ना उसके ऊपर घी भी चारों तरफ लग, अच्छे से लगा लेंगे। आप चाहो तो बटर पेपर भी ले सकते हो, लेकिन हर जगह तो बटर पेपर मिलता नहीं ना, जो गांव के एरियाज होते हैं, तो केले का पत्ता अच्छा रहेगा उसमें। फिर हम क्या करते हैं, वो जो चावल का पेस्ट है उसे एक अच्छा मोटा लेयर करके नीचे से लगा लेंगे, ज़्यादा मोटा नहीं, मीडियम। फिर इसके ऊपर मैंने स्टफिंग बनाया है नारियल और गुड़ का। इसे चारों तरफ ऐसे जहाँ जहाँ तक वो पेस्ट गया है चारों तरफ फैला देंगे अच्छे से। फिर और एक लेयर उसके ऊपर देंगे, ये थोड़ा पतला होगा भी चलेगा। और बीच बीच में हम ऐसे पानी का हाथ भी थोड़ा हो लेंगे, क्योंकि नहीं तो वो हाथ में चिपक जाएगा और अच्छे से सेट नहीं होगा। और फिर हम वो जो बाकी का नारियल का जो स्टफिंग है उसे भी उसके ऊपर डाल देंगे। और ऊपर वाला जो लास्ट लेयर है उसे भी अच्छे से सेट कर लेंगे। फिर उसके ऊपर जो बाकी का बचा हुआ नारियल है, पतला पतला काट पहले से हमने काटे हुए रखे थे, उसको अच्छे से सजा लेंगे उसके ऊपर। फिर पहले जो हमने काजू किशमिश फ्राई करके रखे थे उसे भी उसके ऊपर ऐसे सजा लेंगे। थोड़ा प्रेस करके रखिएगा, नहीं तो वो गर्म होके निकल जाता है बाद में। फिर उसके ऊपर हम वो बाकी का जो केले का पत्ता बचा है उसको दे देंगे और एक ढक्कन भी लगा लेंगे। फिर उसे हम एक घंटे के लिए धीमी आंच पे छोड़ देंगे। ये मैंने आधा घंटे के बाद मैंने चेक किया था, ये उसके ऊपर ना ऐसे लग जाता है वो जो पेस्ट, अगर लगेगा तो उसका मतलब ये हुआ ही नहीं। ये मेरा थोड़ा मोटा था इसलिए वो मुझे और भी टाइम लगेगा। फिर आधा घंटे के बाद मैंने चेक किया था तो थोड़ा सा कच्चा था अंदर से, बहुत बड़ा हो गया था ना इसलिए। तो मैंने उसे पंद्रह मिनट छोड़ दिया था, छोड़ के गैस मैंने बंद कर दिया था और मैंने ओपन नहीं किया, ना ही मैंने चेक किया था। फिर ये जब ठंडा हो गया उसके सुबह, ये रात को एक बजे मैंने बनाया था, तो उसके सुबह तो उसे निकाल दिया था एक प्लेट पे। ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ना।
और एक एक जगह काजू निकल गया है, और जो निकल गया था मेरी बेटी उसे खा ली थी। और ये बन के रेडी हो गया ricecake. अगर ये रेसिपी आपको अच्छा लग रहा है तो अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए रेसिपी कैसा लगा है। और ऐसे अच्छे अच्छे रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।